नमस्कार दोस्तो आज इस वीडियो में मैं आप लोगों को ये बताने वाला हूँ कि पुरुसों की जो लिंक सिकुड जाती है छोटा हो जाता है पतला हो जाता है श्रिंक हो जाता है वो क्यूं होता है उसका पीछे क्या कारण है मेरे पास धेरो पेसेंट आते हैं हर दिन उन में पैथे में किस तरह का ट्रीटमेंट अवेलेवल है इस प्रॉब्लम के लिए तो मैं डॉक्टर सुप्र रहता और आप सभी का फिर से एक बार बहुत-बहुत स्वागत करता हूं अपने इस यूट्यूब चैनल होम्यो के टिप्स पे दोस्तों लिंक का सिकुड ना बहुत बड़ा लक्सन होता है जो आपका लिंग आपको दे रहा होता है ताकि उसे देखकर उसे समझ कर अप ट्रीटमेंट के लिए आगे बड़े जैसे किसी में अगर मॉर्णिंग एलेक्शन गायब होता है तो वह सबसे पहला सिम्टम होता है कि उसका अंदर यौन समस्य डेवलब हो रहा है ठीक उसी तरह से अगर आपका लिंग श्रिंग हो रहा है छोटा हो रहा है अंदर का तरफ घुश जा रहा है तो यह भी जो है एक दूसरा संकेत होता है जो आपका बॉड़ी जो आपका लिंग आपको दे रहा होता है और इसे देखकर समझ कर आपको अल यौन समस्या डेवलब हो चुका है उसके लिए आपको treatment कराना होगा और जैसे ही आपका sex problem ठीक हो जाएगा तो उसी के साथ साथ आपका जो स्रिंकेज वाली problem है या morning reaction की जो problem है ये भी जो है automatically सही हो जाएगा इसके लिए आपको अलग से treatment नहीं कराना पड़ेगा दोस्तो आपका thyroid hormone बढ़ने के कारण से हुआ है या testosterone का कमने के कारण से हुआ है या महिला hormone जो है प्रोलक्टिन या फिर आपका estrogen hormone है वो बढ़ने के कारण से हुआ है या आपका blood sugar का level बढ़ने के कारण से हुआ है या आपका नापुन सकता जो है या फिर मांसिक level से है यानि आपका कोई समस्या है या फिर आपको वीनेस लिकेज की समस्या है या फिर वेरिकोसिल की आपको समस्या है तो ये कुछ हमने यौन समस्या का प्रमुक कारण हमने बताए है इसमें से कुछ भी आपका अंदर हो सकता है इसे छोड़कर भी और भी बहुत सारे समस्या हो सकता है लाइक डॉक्टर जो एक expert है इस field में वो भली भाती आपको बोल पाएगा भली भाती आपका treatment कर पाएगा में भी जरूरत पढ़ने पर आपका डॉक्टर आपका कुछ test भी करवा सकता है ताकि आपका समस्या का मूल जल क्या है वो पता लगा जा सके और उसके according आपको treatment दी जा सके औ क्योंकि patient to patient problem to problem vary करता है क्योंको कौन सा medicine देना चाहिए और इसलिए मैं आप लोगों को बोलता हूँ कि homeopathic medicine से self-medication बिल्कुल भी ना करे क्योंकि homeopathic medicine में इतनी सारी medicine से एक ही समस्या के लिए आप खुद confused हो जाएंगे कि आपको कौन सा medicine खाना चाहिए और किसको खाना न मिल जाएगा ऐसा इसलिए क्योंकि हो सकता है आप दोनों का problem सेम ही क्यों ना हो लेकिन आप और आपका मित्र एक इंसान नहीं है आपका mentality कुछ अलग है उनका mentality कुछ अलग है आपका family history कुछ और है और homeopathy में इनहीं बातों का मध्य नजार रखते हुए आपका medicine का chain किया ज एक ही medicine जो सबको दिया है आप देख सकते मेरे चैनल को उपर इदनी सारी लाइफ वीडियो आपको देखने को मिलेंगे जहां मैंने patient को कैसे ठीक किया है वह हमने बताय हुआ है case video के माध्धम से और सभी patient का cases में हमने अलग-अलग medicine का प्रयोग किया है ऐसा नहीं कि same medicine से treatment आप लीजिए तो दोस्तों मेरे खाल से इस वीडियो के माध्धम से आप लोग समझी गए होंगे कि लिंक का सिकुण ना सिंकेच कोई problem ही नहीं है यह एक लक्षन है जो आपका body आपको दे रहा होता है आपका अंदर जो यौन समस्या डवलब हुआ है उसके लिए ताकि आप उसे देख कर समझ कर जल्द से जल्द अपना यौन समस्या का इलाज कहीं से कराए तो दोस्तों मैं इस वीडियो को ही प्रेंट करता हूं तो थैंक्यों वेरी मॉच और हवा गुड़ डे